खगड़िया जिले के चौथम थाना में एक अजीपो गरीब जानकारी सामने आ रही है कि चौथम आंचल में ड्यूटी कर रहे पुलीस के जवान भोजन के लिए ललाईत रहते हैं बिना भोजन किये ही पूरे दिन ड्यूटी पर तैनायत रहते हैं ड्यूटी पर तैनायत जवान शंभू कुमार ज़ा एवं प्रफल कुमार ने हमारे खगड़िया संबाता था सुमलेश कुमार यादव को बताया कि आपके चैनल के माध्यम से अपना दोख दर्थ शाषन तथा पर शाषन तक पहुंचा ना चाहते हैं उन्होंने बताया कि वे लोग सुबा से शाम तक भूटे प्यासे अंचल कारयाले में ड्यूटी करते हैं अभी तीन बजे तक उन्हें भूजन नहीं दिया गया है रोज का यहीं खाल है खग्रिया जिला के चोथम परकंड आये हैं जहांके नामांकन जारी है हम जब नामांकन काक्षी में आये बाहर हम घुम रहे हैं तो हम यहां देखा कि कुछ सुरक्षावल हम से सिकायत कर रहे हैं कि उन्हों को भोजन नहीं मिलता समय से वे लोग जूटी अपना बुड़ा कर प्रश्टे कभी कभी बाड़ा गंटा भी तुकी नोच लिया जाता है लेकिन खाने के नाम पर बिल्कुल लापरवाई बढ़ती जारे हैं यह वह इस बात करते हैं क्या नहीं हो आपका अब किस थाना में है हम यह चोथम अन्चल क्या पर रहा नहीं मिलता है का बज रहा है सब्सक्राइबस्स कुछ नहीं कुछ नहीं मिलता है अब क्या गार्ड वोले संभुकमार से अपने सुना की तीन बज़े तीन बज़े तीन बज़ा है समयती भजर अभी घरित में और इन्हों को अभी तक भोजन नहीं दिया गया है और आई एक और समभाद के तिस्पाहिस क्या नहीं आपका? तर्पुल कुमार से अच्छा आप लोग अभी कहां डुटी कर रहे हैं? यह अन्चले में हैं तो क्या दिकत आप लोगो? जो है नहीं दो दॉटे। मैं टॉटी में पाँ अभी कर दिकत एक एक भोजन में हारी? का नम बोले पर्फुल कुमार सींग का शिकाइत है यह साथ महना से चोथम थाना में है अंचल में डूटी करें और यह दीन रात मेहनत करते हैं लेकिन भोजन नहीं तीन बज़ रहा है और खाना नहीं दिया आप भी पताएं कि खानाा जिसको निखिला जाएगा वो कैसे डूटे करेंगे चोड भी जपट के बाग जाएगा बीना खाए भोके आदमी कैसे चोड को पकड़ सकता है किसी से निपड़ सकता है आज हम आपना खबर जो है बरिया पतादीकारी को अबध कराते हैं क्या इस पर ऐसा है मुंगेर के तारपूर विधानसभा में इलेक्शन आइकॉन हीरो राजन कुमार ने टेटिया बंबर प्रखंड शेतर के लोगों को मदान के लिए प्रेडित किया बता दें कि मुंगेर के तारपुर विदानसबा शेतर में हो रहे उपचुनाव को लेकर हीरो राजन कुमार आज तारपुर विदानसबा शेतर में घूम घूम कर लोगों को मद्दान के लिए प्रेरित कर रहे थे लो अरे भूल गए आप आज 30 अक्टूबर है अरे दिन शनिवार हाँ भई आज 164 तारा पूल विधान सवा का उप्चुनाव है आपने वोट करना है अच्छा मैं कौन हूँ इतनी जल्दी भूल गए मैं हूँ चारली जैपलिन सेकेंड अरे भई आइकन हीरो राजन कुमार Election Commission of India का आइकन चली जल्दी कीजे भई जल्दी तयार हो ये और सबसे पहले पहले मतदान उसके बाद जलबान देखे सुगा का समय है एदम खुशनमा मौसम है मैं भी तयार होकर बैठा हूँ और वोट करने के लिए निकल रहा हूँ मैं और मैं आपको साथ लेकर चली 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 जली चली है की नहीं It's my humble appeal to all of you. Just do vote for Tarapour. Yes. आपने शक्त पृतिशक्त मदान करना है. न कोई परिशानी होगी न कोई बहाना होगा. भाया इस बार तो वोट करने जाना ही जाना होगा. चली अब चार्ली ने बात आपसे कहा दी है निकलिए चली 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 श खबर अरवल जिले से है जहां बड़े रेड लाइट एरिया जनकपुर धाम में च्छापे मारी की गए है जहां काफी लंबे समय से सेक्स रैकेट के धंदे का संचालन किया जा रहा था बताया जा रहा है कि पटना पुलीस ने एक NGO और इस्थानिय थाना की एक बड़ी टीम ने मिलकर ये च्छापे मारी की है जिसमें लगप दरजन से भी अधिक लड़किया पकड़ी गई हैं सेक्स रैकेट के बड़े गिरोग का भांडा फोड होने के बाद इलाके में हड़कम मच गया है पटना और अरवर पुलीस ने सेक्ट रोप से छापे मारी की है और कुछ लड़कियों ने ऐसी शिकायत की है कि उन्हें जबरन देव्यापार में धकिला गया है यह भी बताया सेक्स रैकेट में पकड़ी लड़किया में कई नावालिक है आपको बता दें शिकायत मिलने के बाद पुलीस ने रेड लाइट एरिया में दबिश डाली और चापे मारी की दौरार कई लड़कियों को गिरफतार किया पुलीस को यहां पर लड़कियों को लाकर जबरन दे बताई जा रहे हैं किधार पुलीस पुरे मामले की जार्च में डुट गई है अर नाइन भारत के लिए रंजिन कुमार की रिपोर्ट अरवल अर नाइन धुलीस पुलीस पुलीस